हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में LIC के शेयर के ऊपर बात करने जा रहे हैं। देख सकते हैं LIC का शेयर जो लास्ट टाइम क्लोज हुआ है वो 826 के प्राइस पे क्लोज हुआ है, यानी यहाँ पे रिटेल ट्रेडर और इवन पॉलिसी होल्डर को बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है। तो LIC के शेयर में आपको क्या करना, अगर अभी तक आपने इस शेयर को होल्ड कर रखा है तो आपको अभी भी होल्ड करना है, या फिर यहाँ पे आपको सेल करके इससे बाहर निकल जाना, यानी आपको यहाँ से एग्जिट हो जाना। या फिर अगर आप यहाँ पे फ्रेश एंट्री लेने के बारे में सोच रहे हैं, क्या अभी सही समय है यहाँ पे फ्रेश एंट्री लेने का? क्या यहाँ पे अभी हमें फ्रेश बाइंग करने का टाइम है, या फिर अभी हमें और गिरावट देखने को मिल सकता है, फ्रेश बाइंग के लिए अभी हमें और वेट करना पड़ेगा? तो आपको यहाँ पे इस वीडियो में दोनों क्वेश्चन का आंसर मिलेगा कि LIC ipo को अभी होल्ड करना है या फिर सेल करके एग्जिट करना है, या फिर यहाँ पे फ्रेश एंट्री लेने का टाइम है या नहीं है। तो अगर आप LIC के शेयर को लेके इंटरेस्टेड हैं या फिर शेयर को बाई करने के बारे में सोच रहे हैं, या फिर LIC का शेयर आपके पास पड़ा है, तो आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहें। तो LIC के शेयर के साथ आपको क्या करना उसके बारे में कंप्लीट आइडिया और इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पे जो पॉलिसी होल्डर को ये शेयर अलॉट हुआ था वो 889 के प्राइस पे अलॉट हुआ था, और रिटेलर को जो मिला था वो 904 के प्राइस पे ये अलॉटमेंट हुआ था LIC का शेयर। अब यहाँ पे पॉलिसी होल्डर कितने के नुकसान में, अभी के डेट के अकॉर्डिंग देखें पॉलिसी होल्डर लगभग आपको 7% के करीब यहाँ पे नुकसान में, जबकि अगर रिटेलर की बात करें तो रिटेलर यहाँ पे लगभग आपका 8% के करीब नुकसान, मतलब अच्छे खासे नुकसान में है। तो सबसे पहला क्वेश्चन, अगर आपके पास LIC का शेयर है तो इतने ज़्यादा गिरावट के बाद आप क्या करें, यहाँ पे इसको होल्ड करें या फिर इसको सेल करके एग्जिट करें। जो फ्रेश एंट्री लेना या फ्रेश बाइंग करना उसके ऊपर हम बात करेंगे। सबसे पहले हमारा ये दो क्वेश्चन है, इसको हम होल्ड करें या फिर इसको सेल करके यहाँ से हम एग्जिट हो जाए। तो सबसे पहला कि अगर आपको पैसे की ज़रूरत है और अगर आपने LIC ipo में लिस्टिंग गेंस के लिए अप्लाई किया है, तो यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा कि LIC ने एक मौका दिया था आपको लिस्टिंग के दिन फर्स्ट आवर में। देख सकते हैं इसका जो हाईएस्ट है वो हाईएस्ट पॉइंट क्या है, लगभग आपका 918 के प्राइस तक गया था, यानी ऑल द वे आपको 918 के प्राइस तक गया था, यानी ये आपको ऑलमोस्ट 2% का रिटर्न दिया था रिटेलर को, और अगर हम पॉलिसी होल्डर की बात करें तो उनको यहाँ पे लगभग तीन परसेंट का रिटर्न मिला था, यानी तीन परसेंट प्राइस ऊपर दिया था। तो जो भी लोग लिस्टिंग के लिए LIC ipo में इन्वेस्टमेंट किए होंगे उनको यहाँ पे पहले आवर में निकलने का मौका मिला था, और जो लोग वहाँ पे निकल लिए होंगे, ठीक है, जो लोग नहीं निकले होंगे वो यहाँ पे बोल सकते हैं कि लगभग ट्रैप हो गए होंगे। तो अगर आपने सिर्फ लिस्टिंग गेंस के लिए पैसा लगाया था तो आप ऑलरेडी निकल चुके होंगे, लेकिन अगर अभी तक आप बने हुए हैं तो इसका मतलब है कि आप यहाँ पे मीडियम टर्म और लॉन्ग टर्म सोच के यहाँ पे इन्वेस्टमेंट किए थे। तो आपको क्या करना है, अब देखिए यहाँ पे आप ऑलरेडी क्या है, ऑलरेडी आप लगभग सेवन परसेंट टू एट परसेंट के नुकसान में है, ठीक है। और अगर आपको पैसे की ज़रूरत नहीं है, पैसे की ज़रूरत है तो जितनी ज़रूरत है आप उतनी निकाल सकते हैं, या पूरा का पूरा ज़रूरत है तो पूरा का पूरा निकाल सकते हैं, उसमें कुछ नहीं किया जा सकता। मैक्सिमम आप हज़ार रुपये के लॉस में होंगे तो आप वहाँ पे निकल सकते हैं। लेकिन अगर आपको पैसे की ज़रूरत नहीं है तो यहाँ पे बोलूँगा कि इतना नुकसान में निकलने से कोई फ़ायदा है नहीं, आप यहाँ पे होल्ड कीजिए, आप यहाँ पे बने रहिए। अब आपके मन में हो रहा होगा कि इतना गिरावट के बाद ही मैं आपको क्यों यहाँ पे बोल रहा हूँ बने रहने के लिए। मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ कि जब LIC का आईपीओ आया था और LIC को लिस्ट होने के बाद क्या कुछ LIC के फंडामेंटल्स में चेंज हुआ है? इसका कुछ मार्केट शेयर पाँच दस परसेंट गिरा है? नहीं गिरा है। इसके नंबर ऑफ एजेंट ड्रेस्टिकली कम हुए? नहीं कम हुए। गवर्नमेंट ने कुछ ऐसा रूल्स और रेगुलेशन लाया है जो LIC के लिए निगेटिव है? नहीं लाया। इनफैक्ट कुछ ऐसा रूल्स लाया जो कि LIC को फायदा ही करेगा। तो फंडामेंटली कुछ भी यहाँ पे निगेटिव नहीं है। फिर आपके मन में क्वेश्चन आ रहा होगा कि LIC का शेयर प्राइस इतना गिर क्यों रहा है? क्योंकि अभी मार्केट बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल है और उसके कारण से लोग यहाँ पे सेलिंग अपॉर्चुनिटी फाइंड कर रहे हैं और उनको LIC एक इजी सेलिंग अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड कर रहा है, जहाँ पे लोगों का सेंटिमेंट साइकोलॉजी भी थोड़ा सा निगेटिव है। और ये बहुत बड़ा आईपीओ था और मैक्सिमम लोग जो आईपीओ को लेके इंटरेस्टेड थे उनको यहाँ पे अलॉटमेंट मिल ही गया है। तो जो फ्रेश बाइंग करने वाले जो नंबर है वो भी यहाँ पे हमें कम देखने को मिल रहा है, इसलिए LIC ipo जनरली गिर रहा है। अब यहाँ से ये बाउंस बैक कब लेगा, बाउंस बैक कब लेगा वो कहना मुश्किल है, लेकिन अगर आपके पास टाइम फ्रेम है दो तीन महीने का या छः महीने का, तो छः महीने के अंदर ये आपको बाउंस बैक करता हुआ दिखा सकता है और वापस से आपको 900 और इवन 1000 के प्राइस तक भी जा सकता है। अगर आपका टाइम फ्रेम 6 मंथ और इवन 12 मंथ का है तो आपको ये 1000 से लेके 1200 के प्राइस तक जाता हुआ दिख सकता है। और मोस्टली ब्रोकरेज फर्म ने यहाँ पे एटलीस्ट 1000 का टारगेट प्राइस जरूर सेट किया, यानी आप जिस भी प्राइस से बाई किए वहाँ से लगभग ही आपका 10 से 12% का रिटर्न यहाँ पे आपको देखने को मिल सकता है अगले छः महीने में। इसलिए मैंने यहाँ पे आपको बोला है कि आप इतने नुकसान में यहाँ से एग्जिट मत कीजिए, यहाँ पे होल्ड कीजिए। अगर आपको पैसे की ज़रूरत नहीं है तो पैसे की ज़रूरत है तो आप यहाँ पे भी निकल सकते हैं। पहला कंडीशन ये हो गया।
किनको सेल करना, जिनको पैसे की जरूरत है वो सेल कीजिए, जिनको पैसे की जरूरत नहीं है वो यहाँ पे होल्ड कर सकते हैं, यहाँ पे बने रह सकते हैं। तो पहला क्वेश्चन का यहाँ पे आपको आंसर मिल गया। अब दूसरे क्वेश्चन से पहले यहाँ पे मैं एक चीज आना चाहूंगा कि लोगों को LIC को लेके टेंशन क्यों है। देख सकते हैं, पहला एक दो घंटा छोड़ दीजिए, वहां पे अपॉर्चुनिटी मिला था एग्जिट करने का, उसके बाद प्राइस आपका यहाँ पे क्लोजिंग दिया, उसके बाद यहाँ पे क्लोजिंग दिया, उसके बाद यहाँ पे, उसके बाद यहाँ पे, यानी यहाँ पे चार ट्रेडिंग सेशंस हुआ है। पहला ये, दूसरा ये, तीसरा ये, चौथा ये। यहाँ पे हम LIC के आवरली चार्ट पे, डेली चार्ट पे नहीं है, हम आवरली चार्ट पे। यहाँ पे चार ट्रेडिंग सेशंस में अगर आप यहाँ पे ग्रीन कैंडल फाइंड करो कितना मिलेगा, एक दो तीन और एक चार। उंगली पे चार सिर्फ ग्रीन कैंडल फॉर्म हुआ, वो भी आवरली चार्ट में, हम डेली चार्ट की बात नहीं कर रहे। और आप नीचे वॉल्यूम देखो, वॉल्यूम भी यहाँ पे हमने ऐड किया, ग्रीन वॉल्यूम कितना मिल रहा है, एक दो तीन चार। यही जहां पे चार ग्रीन कैंडल है वहीं पे हमें चार ग्रीन वॉल्यूम देखने को मिल रहा है, लेकिन जो ग्रीन वॉल्यूम है वो भी काफी छोटा छोटा, मतलब यहाँ पे बायर्स बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं है। और ये जो चार दिन है, क्या ये चारों दिन मार्केट गिरा है? नहीं, चारों दिन मार्केट नहीं गिरा, चार में से दो दिन मार्केट ने जबरदस्त रिकवरी दिखाया है। यानी जब मार्केट आपका रिकवरी दिखाता है उस टाइम पे भी LIC का शेयर नीचे गिरता है, और जब मार्केट नीचे गिरता है उस टाइम पे भी LIC का शेयर नीचे गिरता है। यही एक टेंशन है रिटेल ट्रेडर के मन में, जिसको लेके वो बहुत ज़्यादा टेंशन में है, क्योंकि जब मार्केट ऊपर जाता है एटलीस्ट उस टाइम पे LIC का आईपीओ ऊपर जाता है तो समझ में आता है, और जब मार्केट गिरता है तो उस टाइम पे गिरता है तो समझ में आता है कि मार्केट के साथ ही रिएक्ट कर रहा है। लेकिन मार्केट ऊपर जाए या नीचे जाए, मार्केट रिकवरी दिखा रहा है या नीचे गिर रहा है, LIC का डायरेक्शन सेम ही है कि वो आपको कंटिन्यूअसली नीचे साइड की तरफ ही जा रहा है। तो LIC का आईपीओ में जो इन्वेस्टमेंट किए थे उनका नजरिया था mid to long term listing gains के लिए, ये आईपीओ था ही नहीं, और जो लोग लिस्टिंग गेंस के अप्लाई किए थे उनको भी यहाँ पे थोड़ा सा मौका मिला था करने का। लेकिन अगर आपने LIC के आईपीओ में अप्लाई किया और आप यहाँ पे ऑलरेडी एग्जिट कर चुके हैं या नहीं तो अप्लाई नहीं किया, अभी आप एंट्री करने के बारे में सोच रहे हैं, तो आपको यहाँ पे क्या करना है, क्या अभी सही समय एंट्री लेने का? चलिए उसका मैं आंसर दूंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको कुछ पॉइंट बताना चाहूंगा, वहां से आपको क्लियर मिलेगा कि अभी यहाँ पे हमें एंट्री लेना है या फिर नहीं लेना है। तो यहाँ पे हम LIC ipo के डिलीवरी वॉल्यूम डेटा के ऊपर बात करेंगे। यहाँ पे आप डेट देख सकते हो, 17 में, 18 में, 19 में और 20 में, यही चार ट्रेडिंग सेशंस है और इन्हीं चार ट्रेडिंग सेशंस के दिन हम देखेंगे कि इसका डिलीवरी वॉल्यूम परसेंटेज कितना रहा है। पहला दिन यानी 17 मई को 39% करीब है, दूसरा दिन लगभग 30% करीब है, तीसरा दिन 39.92% करीब है और चौथा दिन 30% करीब, यानी एक भी दिन इसका डिलीवरी वॉल्यूम आपका 40% या फिर उससे ज़्यादा नहीं रहा। मतलब लोग इसको डिलीवरी में उठाने के लिए तैयार नहीं है। तो यहाँ से हमें क्या कंक्लूजन मिलता है? यहाँ से ये कंक्लूजन मिलता है कि अगर आप LIC के शेयर में एंट्री करने के बारे में सोच रहे हैं तो अभी आपको क्या करना होगा, अभी आपको थोड़ा सा और इंतजार करना होगा। तो यहाँ पे हमें एंट्री कब लेना है, एंट्री तब लेना है जब आपको डिलीवरी वॉल्यूम, जिसको हम शॉर्ट में डीबी बोलते हैं, डीबी आपका 50% से ज़्यादा हो जाए। देख सकते हैं यहाँ पे ये आपको 50% से ज़्यादा हो जाए। और ये डाटा कहाँ पे मिलेगा, आप एनएसई के वेबसाइट पे देख सकते हैं, ये आपका यूआरएल है, यहाँ पे जाके आप चेक कर सकते हैं, नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक मैं आपको दे दूंगा, वहाँ पे जाके आप ये चेक कर सकते हैं। जब आपको यहाँ पे परसेंटेज डिलीवरी वॉल्यूम 50% से ज़्यादा आपको देखने को मिल जाए, तब आप यहाँ पे एंट्री ले सकते हैं। तब ये हमारा पहला पॉइंट सेटिस्फाई करेगा, तब हम यहाँ पे एंट्री लेने के बारे में सोचेंगे। ठीक है, पहला पॉइंट ये हो गया। दूसरा पॉइंट यहाँ पे आपको देखना है क्लोजिंग प्राइस, ये प्राइस भी आपको रुकना चाहिए, यहाँ पे ये पॉजिटिव में क्लोजिंग देना चाहिए। सबसे पहले हमें डिलीवरी वॉल्यूम 50% ज़्यादा चाहिए और प्राइस के लिए हम चार्ट पे चलते हैं। यहाँ से क्लियर हो गया, यहाँ से बस एक ही हमें चीज़ देखना है, डिलीवरी वॉल्यूम 50% से ज़्यादा होना चाहिए, तब हम यहाँ पे फ्रेश एंट्री लेने के बारे में सोचेंगे। वापस से हम चार्ट पे आते हैं, तो यहाँ पे हमारा पहला कंडीशन क्या था, डीबी यानी डिलीवरी वॉल्यूम 50% से ज़्यादा हो। दूसरा कंडीशन क्या है, दूसरा कंडीशन कि यहाँ पे हमें ग्रीन कैंडल बनना चाहिए एटलीस्ट 2 डेज। ठीक है, 2 दिन लगातार यहाँ पे हमें ग्रीन कैंडल बनना चाहिए। ये हमारा क्या है, आवरली चार्ट है। आप यहाँ पे डेली चार्ट पे जा सकते हो और वहां पे 2 दिन लगातार हमें ग्रीन कैंडल फॉर्म होना चाहिए विथ ग्रीन वॉल्यूम, वॉल्यूम भी आपका यहाँ पे ग्रीन में होना चाहिए। तब जाके यहाँ पे क्या करेंगे, तब जाके आप यहाँ पे फ्रेश एंट्री ले सकते हो, तब वो आपका सही टाइम होगा एंट्री लेने का। तब आप वहाँ पे छोटे से समय में आपको अच्छा खासा अपसाइड मोमेंटम देखने को मिल सकता है। लेकिन अगर आप अभी भी एंट्री लेना चाहते हैं और आप यहाँ पे 100 रुपये का इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, तो सिर्फ अभी आप ट्वेंटी फाइव रुपीज़ या नहीं तो थर्टी रुपीज़ या थर्टी परसेंट अपने कैपिटल का सिर्फ twenty five to thirty percent ही अभी इन्वेस्टमेंट कीजिए, बाकी आप seventy five percent to seventy percent बचा के रखिए। वो कब एंट्री लेना, जो कंडीशन मैंने बोला था, दोनों कंडीशन को अगर सेटिस्फाई करेगा तब आप वहां पे एंट्री ले सकते हैं, क्योंकि अभी जो सिचुएशन यहाँ पे देखने को मिल रहा है, प्राइस आपका और नीचे साइड की तरफ गिर सकता है। तो आपको दोनों कंडीशन में क्या करना समझ में आ गया, फ्रेश पोजीशंस कब बनाना है और आपको पहले से पोजीशंस है तो आपको क्या करना, उम्मीद करते हैं आपको यहाँ पे समझ में आ गया। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। और LIC के शेयर से रिलेटेड कुछ भी डाउट या कंफ्यूजन है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, वहां पे आपको प्रॉपर आंसर किया जाएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।